हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? Technical Sarb channel में आपका स्वागत है। आप चैनल में फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और BELL ICON भी ज़रूर दबाएं, इससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहेंगी। तो हमारी जो लास्ट वीडियो भी आप देख सकते हो, जो हम जॉब रिलेटेड इंफॉर्मेशन देते रहते हैं और गवर्नमेंट की जो नई स्कीम आती है उसके बारे में हम इंफॉर्मेशन देते रहते हैं। ऑनलाइन कंप्यूटर एजुकेशन के बारे में हम विस्तार से जानकारी देते हैं। आज का भी एक बहुत बढ़िया जो इंफॉर्मेशन है उसके बारे में बात करने वाला हूं। तो प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना है, PM Kisan tractor yojana जो दी जा रही है, इसमें 50% तक सब्सिडी मिलेगी आपको। कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन से कृषि यंत्र हैं जो सब्सिडी पर दिए जा रहे हैं और इसकी फुल इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा। तो अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। चलो देखते हैं आज की इंफॉर्मेशन क्या है। तो इसकी स्कीम के बारे में जानते हैं। अगर आप ट्रैक्टर ख़रीदने की सोच रहे हैं या फिर आप ख़रीदने वाले हैं तो आप आधे दामों में ट्रैक्टर खरीद सकते हैं। अगर आप ट्रैक्टर नहीं भी खरीदना चाहते तो कृषि यंत्र से संबंधित कोई भी यंत्र खरीद सकते हैं जो कि आपको आधे दामों में मिल जाएगी। तो एक बहुत बढ़िया किसान भाइयों के लिए ये वाली स्कीम है कि कोई भी ट्रैक्टर खरीदना चाहता है या कोई कृषि यंत्र खरीदना चाहता है तो इस स्कीम का लाभ आप ले सकते हो। तो कैसे लेना है ये मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना के तहत आप 20 से 50% तक सब्सिडी ले सकते हो। जैसे 4 लाख का कोई ट्रैक्टर है तो उसमें 50% मतलब कि आपको तो 2 लाख का पड़ेगा। ये योजना केंद्र सरकार की तरफ से चलाई जा रही है। प्रधानमंत्री ट्रैक्टर योजना के तहत कृषि से जुड़ी कोई भी यंत्र आपको मात्र आधे दामों में मिलेगी। तो कैसे मिलेगा ये सब लाभ और किस तरह से ये योजना को अप्लाई करना है, तो सभी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। अगर किसान के पास कृषि के प्रत्येक साधन होंगे तो इसे न कृषि विकास दर को गति मिलेगी बल्कि किसानों को अधिक स्थिति में सुधार भी आएगा। इस तरह से आप अभी आइए आप जानते हैं कि किस तरह से प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना को अप्लाई करना है और किस प्रकार आपको इस योजना का लाभ उठा पाओगे। तो चलिए जानने हैं पूरी प्रक्रिया क्या है।
अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो ज़रूर आप इस या फिर आपको जानने में कोई ना कोई ट्रैक्टर या कृषि से संबंधित यंत्र खरीदना चाहते होंगे। मैं आपको बता दूं कि सरकार द्वारा सब्सिडी मुहैया करवाए जा रहे हैं, जिससे आपको आधे दामों में ट्रैक्टर या कृषि से संबंधित यंत्र खरीद सकते हैं। कौन कौन से कृषि यंत्र सब्सिडी पर दिए जा रहे हैं, तो इसके रिगार्डिंग मैं आपको बताता हूं कि PM Kisan tractor योजना के तहत अलग अलग राज्यों में ये अलग अलग तरह नाम से स्कीम चलाई जा रही है। जैसे पंजाब में अलग तरह की स्कीम और राजस्थान में अलग तरह की स्कीम, इस तरह से अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग तरह की स्कीम है। इस योजना के तहत प्रत्येक किसान को नए ट्रैक्टर की खरीद के लिए लोन दिया जाएगा। किसानों को इस योजना के तहत ट्रैक्टर सब्सिडी भी प्रदान की जाएगी। इसके तहत ऑनलाइन आवेदन करना होगा। देखो, इसके लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना होगा। कहाँ पर फिल करना है तो मैं आपको ये वाला बताता हूँ कि अलग अलग राज्यों में अलग अलग पोर्टल बने हुए हैं इसके, और इसके तहत आप एक और भी जा सकते हो CSC centre means common service centre में भी आप जा सकते हो, जहाँ पर आपके नज़दीक जो भी सुविधा सेंटर हो उस पर भी आप जहाँ अप्लाई कर सकते हो। इस योजना के तहत मिलने वाला लाभ किसान को सीधे उसके बैंक खाते में आएगा। आपको सीधे जो बैंक खाता आप अटैच करोगे उसमें ही आपको ये वाली सभी पेमेंट आएगी। और पहले आपने अप्लाई करना है, उसके बाद जब अप्रूव होगा तो फिर ही आप नया ट्रैक्टर खरीद सकते हो। इसके तहत किसान को आवेदन की तारीख से 7 साल पहले, मीन्स आज आप खरीद रहे हो तो इससे 7 साल पहले तक आपने कोई भी ट्रैक्टर या इसका लाभ, गवर्नमेंट स्कीम का लाभ ना लिया हो तो इसी तहत आप ये वाला अप्लाई कर सकते हो। ये टर्म्स कंडीशन दी हुई है। इसके तहत परिवार में केवल एक ही किसान आवेदन कर सकता है। इस योजना के तहत महिला किसान जो हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोन प्रोवाइड किया जाता है, उसमें सब्सिडी भी ज़्यादा रहेगी। तो इस तरह से ये वाले किसान योजना के लिए ये वाला स्कीम दी जा रही है। किसान के पास खुद के लिए ज़मीन होना ज़रूरी है। तो इसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे, दस्तावेज जो लगेंगे, उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। पहले नंबर पे आधार कार्ड है, आपका आधार कार्ड ज़रूरी होना चाहिए, बैंक पासबुक होनी चाहिए, बैंक का अकाउंट नंबर होना आपका ज़रूरी है। और पहचान पत्र के लिए आपके पास पहचान card, PAN card, passport, Aadhaar card, driving licence आदि होना चाहिए।
पते के लिए आप आधार कार्ड भी लगा सकते हो, पासपोर्ट भी लगा सकते हो इस तरह से। और जो आपकी ज़मीन का दस्तावेज़ है उसका नाम आपको देना पड़ेगा। और पासपोर्ट आकार के 3 फ़ोटो जो आपके लेटेस्ट फ़ोटो हों तो वो आपको देनी पड़ेगी। इस तरह से आप ये वाली स्कीम का लाभ उठा सकते हो। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो आपने सभी भाइयों के ये वाली शेयर करें जो इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। तो जे आपने वीडियो एंड तक देखा है इसके लिए thanks. और मैं लास्ट में ये वाला कहने वाला हूँ कि जय जवान जय किसान, क्योंकि किसान के बिना हमारी ज़िंदगी अधूरी है। और हम सलूट करते हैं जो किसानी से जुड़े हुए हैं, कृषि से जुड़े हुए हैं। तो एक कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो अच्छी लगी। Thanks.